Hello everyone, welcome to Magnet Brains. आज हम पढ़ेंगे अबाउट sound. Sound, जैसे कि मैं आपसे बात कर रही हूँ तो आप मेरी sound सुन पा रहे हैं, तो this is used for communication. Sound हमें एक दूसरे से कम्युनिकेट करने में हेल्प करती है। हम हमारे आसपास बहुत सारी अलग-अलग टाइप की आवाज़ सुनते हैं, ऑटोमोबाइल्स का हॉर्न, म्यूज़िकल सॉन्ग्स हम uh, सुनते हैं, बर्ड्स की चर्पिंग, ये सारे अलग-अलग different different types of sounds हैं। तो ये जो अलग-अलग साउंड्स हैं ये नेचर में प्रोड्यूस होते हैं, ये हम ह्यूमन बींग्स भी प्रोड्यूस कर सकते हैं। हम ह्यूमन बींग्स कैसे sound प्रोड्यूस करते हैं, हमारे अंदर भी तो कुछ ना कुछ ऐसा uh, कोई ऑर्गन होगा जो sound प्रोड्यूस करता है। जैसे कि अगर मैं बात करूँ फ्लूट, फ्लूट एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है जो sound प्रोड्यूस करता है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं हारमोनियम sound प्रोड्यूस करता है। उसके बाद सितार, इसमें वायर्स होते हैं जिसके थ्रू ये sound प्रोड्यूस करता है। तबला, जब हम इसको टैप करते हैं तो sound प्रोड्यूस होती है। तो ये बहुत सारे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स हैं और इनसे हमें बहुत सारी साउंड्स मिलती है। सिमिलरली हमारी बॉडी में ऐसा क्या है जो sound प्रोड्यूस करता है, ये हम जानेंगे इसी चैप्टर में। सो, sound कैसे प्रोड्यूस होता है? sound प्रोड्यूस uh, बहुत सारे सोर्सेज uh, हमें पता चल चुके हैं sound के, बट sound प्रोड्यूस कैसे होता है? जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं, हमने इस uh, अगर मैं तबले की बात करूँ तो तबले के सरफेस के ऊपर अगर मैं किसी रॉड से मारूँ या अपने हाथ से बजाऊँ तो वो बजता है। इसी तरीके से अगर मैं किसी मेटल सरफेस को ज़ोर से किसी रॉड से या किसी वुडन स्टिक से मारूँ, या आप अपने घर में स्टील के किसी पतीले को ज़ोर से वुडन स्टिक से मारे तो क्या होता है, sound प्रोड्यूस होता है। तो sound क्यों प्रोड्यूस होता है? क्योंकि जब आपने उस स्टिक से उस मेटल सरफेस पे मारा तो वाइब्रेशंस प्रोड्यूस हुई, तो वाइब्रेटिंग बॉडी प्रोड्यूसेस sound. तो ये हमारा कंक्लूजन हो गया कि वाइब्रेटिंग बॉडी ही क्या करती है, sound प्रोड्यूस करती है। तो अगर हमने मेटल प्लेट लिया और उसे एक स्टिक से स्ट्राइक किया तो वाइब्रेशंस हम फील करते हैं और वाइब्रेशन जो है वो ही sound प्रोड्यूस करती है। So what is vibration? To and fro motion of an object. जैसे कि अगर मैं किसी भी अगर मैं तबले के ऊपर ऐसे मारती हूँ तो मुझे उसकी मेम्ब्रेन, जो उसका आउटर मोस्ट सरफेस होता है, वो ऐसे ऊपर नीचे वाइब्रेट करता हुआ दिखता है। तो this to and fro motion is known as a vibration and vibrating body only produces sound. So अगर हम बात करें, vibration is the only cause of of which sound produces.
सो, यहाँ पे एक और एग्जांपल आप देख सकते हैं। सपोज मैंने ये मेटल का you know तांबे का एक वेसल लिया और मैंने इसको ऐसे आउटर सरफेस पे ऐसे किसी रॉड से ऐसे स्टिक ऐसे करके मैंने उसे टैप किया, तो जैसे ही मैं टैप करूँगी आवाज़ प्रोड्यूस होगी, राइट। अब मैं आपसे ये कह रही हूँ कि वाइब्रेशन की वजह से आवाज़ प्रोड्यूस होती है, ये मैं प्रूफ कैसे करूँगी? बहुत आसानी से। आप इस तांबे के वेसल में पानी भर लीजिए थोड़ा सा, अप टू द ब्रिम। तो जब आपने पानी भरा और फिर आपने फिर से इसको ऐसे स्ट्राइक किया तो आप ये देखेंगे पानी में लहरें आ गई, वेव्स आ गई। तो वाटर में ये जो आपको वेव्स दिखाई दी ये क्या है? क्योंकि वाइब्रेशंस हैं जो वाटर के थ्रू ट्रैवल कर रही है। तो इसीलिए हम प्रूफ कर सकते हैं that vibrating, uh, vibration is necessary for production of sound, क्योंकि वही वाइब्रेशंस क्या कर रही हैं, आपके जो वाटर है उसमें वेव्स प्रोड्यूस कर रही हैं। सो, ये एक्टिविटी से आप ये अंडरस्टैंड कर सकते हो that yes, vibrating body produces sound. Uh, sound is produced by a vibrating body and you must have heard by about this musical instrument ektara. तो यहाँ पर आप इसकी पिक्चर देख सकते हैं एक तारा की। देखिए ये एक तारा जो है इसको लाइक बहुत ही अगर मार्केट में जाए तो आपको ये इतने काफ़ी फिनिश्ड फॉर्म में मिलता है, काफ़ी अच्छा एक इंस्ट्रूमेंट जिसको कि प्रॉपर तरीके से बनाया गया है। बट एक घर पे हम एक तारा को कैसे बनाएं? ये जो ये आपको दिख रहा है ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट, ये कोकोनट से भी बन सकता है। कोकोनट की आउटरमोस्ट जो ब्राउन कलर की कवरिंग होती है उससे भी बन सकता है। और फिर ये वाली चीज़ तो वो स्ट्रिंग्स है जो हमने अटैच करी है। So this ek tara is a musical instrument and it can be played. अब अगेन ये जो स्ट्रिंग्स हैं, जैसे कि हम गिटार की भी बात करते हैं, गिटार में भी स्ट्रिंग्स हैं, उन स्ट्रिंग्स को हम अपने हाथ से बजाते हैं, ऐसे करके वाइब्रेट होती हैं वो स्ट्रिंग्स और म्यूजिकल साउंड प्रोड्यूस होता है। तो again we have proved that vibrating body produces sound. Again कुछ और एग्जाम्पल्स मैं आपको दे देती हूँ uh, जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है। यहाँ पर आप देख सकते हैं घातम, मंजीरा, इसको हम इस तरीके से बजाते हैं। तो वो क्या होता है कि जब हम दो इसके दोनों सरफेस को एक दूसरे के अगेंस्ट ऐसे टैप करते हैं तो वाइब्रेशंस प्रोड्यूस होती है एयर में, जो कि म्यूजिकल साउंड के फॉर्म में हमें सुनाई देती है। So these are again two examples of musical instruments. Okay, next let's do an activity. I am sure ये आपने देखा होगा, ये बहुत सारे बोल्स हैं जिनमें कि हमने वाटर फिल किया है और एक एक करके हम अगर इनको टैप करते हैं तो एक म्यूजिकल साउंड आता है और इसको हम बोलते हैं जल तरंग। जल यानी वाटर एंड तरंग यानी वेव्स। तो जो म्यूजिशियन है वो एक स्टिक के थ्रू या मेटल स्टिक के थ्रू एक सारे बोल्स के आउटर सरफेस पे ऐसे टैप करते हैं ऐसे करके, तो आवाज़ आती है। और वो आवाज़ क्यों आती है? ऑफ कोर्स कोई ना कोई वाइब्रेशन है। और ये वाइब्रेशन हमें कैसे दिखेगी? जैसे ही जो प्ले कर रहे हैं जल तरंग, जैसे ही वो टैप करेंगे आउटर सरफेस ऑफ बोल्स में, वो देखेंगे कि वाटर में वेव्स आ रही हैं और ये जो वेव्स हैं ये वाइब्रेशन की वजह से आ रही है। और जैसे ही ये वाइब्रेशन वाटर से एयर में पास होता है, ये वाइब्रेशन म्यूजिकल साउंड के फॉर्म में हमें सुनाई देता है and that is known as जल तरंग। तो ये जो सेटअप है ये म्यूजिक प्रोड्यूस करने के लिए केपेबल है। सो, आपने I am sure ये कभी ना कभी ज़रूर ऑब्जर्व भी किया होगा, देखा भी होगा। So this is known as जल तरंग। सो अगेन ये सारे uh, इन सबको अगर हमने स्ट्राइक किया ऐसे जेंटली, ऐसे एक ऑर्डर में, एक साथ, एक के बाद एक, यानी इन इन सक्सेशन, तो म्यूजिकल साउंड प्रोड्यूस होता है। So I hope this is clear to you that sound is produced by vibrating body. हमारी नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे कि ह्यूमन बींग्स कैसे साउंड प्रोड्यूस करते हैं। अगर आपने हमारी प्रीवियस वीडियोस मिस करी है तो आप class 8 science की सारी वीडियोस magnetbrains.com हमारी ऑफिशियल साइट पर जाकर देख सकते हैं। Till then thank you. Hello everyone, welcome to Magnet Brains. आज हम पढ़ेंगे अबाउट sound. ये class 8 science का टॉपिक है। तो इसके पहले वाली वीडियो में हमने ये देखा था कि वाइब्रेटिंग बॉडी प्रोड्यूसेस sound, और आज हम पढ़ेंगे कि हमारी ह्यूमन बॉडी में वो कौन सी वाइब्रेटिंग पार्ट है जो कि साउंड प्रोड्यूस करता है। क्या आप इसके बारे में सुन चुके हैं? अगर हाँ तो आप प्लीज़ बताइए कि how is sound produced in human body in the comment section below. तो उसके पहले मैं आपको ये ऑब्जर्वेशन बताना चाहूँगी। जब हमारे गले के एक हिस्से को यहाँ पर टच करते तो हमें ऐसा लगता है कि कुछ वाइब्रेशन आ रही है। तो वो वाइब्रेशन जो आ रही है वहाँ पर ही वो ऑर्गन है जो कि साउंड प्रोड्यूस करता है, तो उसे हम बोलते हैं वोकल कॉर्ड। और ये जो वोकल कॉर्ड है ये वाइब्रेट करते हैं तभी साउंड प्रोड्यूस होती है इन ह्यूमन बींग्स। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, this is open vocal cord and this is closed vocal cord. तो अब आपको समझ में आ गया कि कौन सा इंस्ट्रूमेंट रिस्पॉन्सिबल है साउंड प्रोड्यूस करने के लिए, वोकल कॉर्ड। बट ये वोकल कॉर्ड जो है ये होता कहाँ पर है? ये वोकल कॉर्ड हमें पता है कि हमारे विंड पाइप के ऊपरी हिस्से पर है। तो upper end of the wind pipe पे जो होता है वो है हमारा वोकल कॉर्ड।
एक्चुअली ये वोकल कॉर्ड जिसके अंदर है वो है हमारा वॉइस बॉक्स, जिसको कि हम पहले पढ़ चुके हैं क्लास सेवन साइंस में, लैरिंग्स। तो लैरिंग्स जो है वो हमारा वॉइस बॉक्स है और उस वॉइस बॉक्स के अंदर क्या होगा, जो वॉइस प्रोड्यूस करता है, यानी कि वोकल कॉर्ड। तो वॉइस बॉक्स के अंदर है वोकल कॉर्ड्स, दो वोकल कॉर्ड्स, और उनके बीच में एक नैरो सी स्लिट है जिसके थ्रू एयर पास कर सकती है। यानी जब लंग्स से एयर उस नैरो स्लिट के थ्रू जाती है तो क्या होते हैं, वो वोकल कॉर्ड्स वाइब्रेट करने लग जाते हैं और साउंड प्रोड्यूस हो जाती है। So this is how sound is produced in human beings through the help of vocal cords which are present in the voice box known as larynx. <clears throat> So, uh, अगर मैं आपसे बोलूँ कि हमारे वोकल कॉर्ड्स कैसे वर्क करते हैं तो उसको आप एक सिमिलर तरीके से आप एक अपने घर पे भी कर सकते हैं। आप दो, अ, पेपर लीजिए और उनके बीच में थोड़ा सा गैप डालिए, यानी एयर, ताकि पास हो सके, और फिर आप वहां से ब्लो कीजिए, ऐसे करके आप फूंक मारिए तो होगा क्या, आपको साउंड सुनाई देगी। सो सिमिलरली हमारे जो दो वोकल कॉर्ड्स हैं उनके बीच में भी ओपनिंग है, स्लिट है, और जब उसके थ्रू लंग्स से एयर आती है तो वो वहाँ वो दोनों वाइब्रेट करते हैं और साउंड प्रोड्यूस होता है। तो सिमिलरली जब मैं यहाँ से भी फूंक मारूंगी तो क्या होगा, ये दोनों वाइब्रेट करेंगे और साउंड प्रोड्यूस होगी। जैसे ही वो वाइब्रेशंस पास होंगी एयर को, sound will be produced. So this is how sound is produced by our vocal cords also, because vocal cords के बीच में भी हमने पढ़ा है क्या है, स्लिट है, और यहाँ पे भी हम क्या बोल रहे हैं कि नैरो स्लिट होना चाहिए बिटवीन द टू पेपर्स। तो I hope this is clear to you. Again, uh, अगर मैं आपसे बोलूं कि, uh, स्पेस पे चले जाइए, तो जब आप स्पेस पे जाएंगे तो क्या आप दो, अगर कोई दो लोग स्पेस पे जाए तो क्या वो एक दूसरे से बात कर सकते हैं? नहीं, क्योंकि स्पेस में जो है एयर ही नहीं है, और अगर एयर नहीं है तो बात कैसे होगी? तो I am sure आपने देखा होगा कि वहां पर जो है, अ, स्पेस में, जैसे कि हमें पता है एयर होती ही नहीं है, तभी तो oxygen mask and everything is carried by the astronauts, और वो एयर नहीं है तो साउंड भी एक दूसरे की सुनाई नहीं आती। इससे क्या प्रूफ होता है? That sound needs a medium to move और प्रोपोगेट, यानी साउंड को यहाँ से वहाँ ट्रैवल करने के लिए एक मीडियम चाहिए। तो अभी आपके और मेरे बी-, बीच में ये क्या मीडियम है जिससे कि आपको आवाज़ सुनाई दा-, दे रही है? It is air. अगर मैं इस कमरे में एयर की बजाय वैक्यूम क्रिएट कर दूं, जैसे कि स्पेस में होता है, तो आप मेरी आवाज़ नहीं सुन पाएंगे।
So this proves that what uh, that uh, sound needs a medium to propagate. ये एक हम एक्टिविटी के थ्रू भी कर सकते हैं। जैसे कि आपने ये ग्लास लिया, इसमें आपने एक फ़ोन डाल दिया। अब आपने अपने फ्रेंड को बोला कि इस फ़ोन पे कॉल करें, तो जब आपका फ्रेंड इस फ़ोन पे कॉल करेगा तो ये फ़ोन वाइब्रेट करेगा और ये वाइब साउंड प्रोड्यूस करेगा और वो साउंड आप तक पहुँच जाएगी, क्योंकि यहाँ पर एयर है जो साउंड को आप तक पहुँचाएगी। आपके और इस फ़ोन के बीच में एयर है। पर एक काम अगर आप करें कि यहाँ इस ग्लास के ऊपर अगर आप अपना माउथ लगा के सारी एयर सक कर लें और इस पोर्शन में वैक्यूम क्रिएट कर दें, तो ये जो साउंड प्रोड्यूस करेगा फ़ोन वो ट्रैवल नहीं कर पाएगी और आप तक नहीं पहुँच पाएगी। सो, अगर एयर सक कर ली गई तो वैक्यूम प्रोड्यूस होगा और साउंड वैक्यूम में ट्रैवल नहीं कर पाती, क्योंकि साउंड को कोई ना कोई मीडियम चाहिए ट्रैवल करने के लिए। Sound needs a medium to travel. तो क्या वो मीडियम केवल एयर हो सकता है? क्या साउंड सिर्फ गैस के थ्रू, एयर के थ्रू ही अ, जो है प्रोपोगेट कर सकती है, या लिक्विड यानी कि वाटर या फिर कोई मेटल रॉड, सॉलिड के थ्रू भी प्रोपोगेट कर सकती है? क्या लगता है आपको? Please do comment in the comment section below. Can sound travel through water? What is the answer? Yes और no? Please comment. So sound needs a medium to travel, ये तो बात क्लियर हो गई। यहाँ पर वो मीडियम एयर है। तो when air has been removed completely, तो जो क्रिएट होता है वो है वैक्यूम, और साउंड वैक्यूम के थ्रू ट्रैवल नहीं कर सकता, इसलिए स्पेस पे भी जो है हम एक दूसरे से बात नहीं कर सकते। <clears throat> So now let's see this. एक हम एक्टिविटी करते हैं। Take a bucket, fill fill it with water, take a small bell in one hand. तो अगर आपने वाटर में भरा हुआ एक बकेट या एक टब ले लिया और आपने जो है उसके अंदर बेल ऐसे करके बेल बजाई और अपना कान जस्ट सरफेस ऑफ वाटर के ऊपर लगा लिया, जो बकेट है जिसमें वाटर है वहाँ अपना कान लगा लिया और यहाँ पर अपना हाथ, एक हाथ नीचे डाल के आपने बेल जो है वो बजाई, तो क्या लगता है आपको, क्या आपको बेल की आवाज़ सुनाई देगी? जी हाँ, क्योंकि ये प्रूव कर रहा है that sound can also travel through water. तो ऐसा नहीं करेंगे कि अपना कान पानी के अंदर डाल देंगे, वरना क्या होगा, कान में पान, पानी चला जाएगा और बहुत इरिटेशन होगी। तो इसीलिए क्या करेंगे, सिर्फ सरफेस ऑफ वाटर पे कान लगाएँगे और बेल को पानी के अंदर डाल के रिंग करेंगे तो ज़रूर सुनाई देगी आवाज़। So what does this proof? This proves can sound can travel through water और through liquid. Now again एक और एक्टिविटी आप घर पे कर सकते हैं। यहाँ पर आपने एक वुडन बॉक्स लिया, आपका दूसरा फ्रेंड वहाँ है और वो वहाँ से टैप कर रहा है उस वुडन बॉक्स को, और यहाँ पर आप आवाज़ सुन रहे हैं अपना कान लगा के। आपको आवाज़ सुनाई देती है कि नहीं मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपने ये ऑब्जर्व किया कि नहीं, but the answer is that yes, यहाँ पर इस फ्रेंड को ज़रूर आवाज़ सुनाई देगी जब वो वाला फ्रेंड वहाँ से टैप करेगा, क्योंकि sound can travel through wood और मेटल। तो आप एक और चीज़ कर सकते हैं, आप कोई एक पाइप ले सकते हैं, आपके घर में ज़रूर एक, अ, कोई पाइप पड़ा होगा जो कि स्टील का या मेटल का पाइप होगा। तो एक एंड आप पकड़िए, एक एंड अपने ब्रदर या सिस्टर को दीजिए और उनको बोलिए दूसरे एंड पे ऐसे ऐसे करके स्क्रैच करें। वो स्क्रैचिंग की आवाज़ आप दूसरे एंड से सुनिए, आपको ज़रूर सुनाई देगी, because sound can propagate through metal. तो ये कुछ एक्टिविटीज़ है जो आप अपने घर पे करके ही ये प्रूव कर सकते हैं that sound needs a material medium to propagate, and that can be, uh, air, water or metal and solid substances. So I hope, uh, this is clear to you. तो अब, uh, sound produce हम कैसे करते हैं? Through our vocal cords which vibrate, ये तो हम पढ़ चुके हैं। हम sound सुनते कैसे हैं? आप सब बोलेंगे थ्रू ईयर्स, राइट? तो ईयर में ऐसा क्या होता है कि वो हमें sound, अ, मतलब सुना पाता है? ऐसा कैसा उसका डिजाइनिंग होता है, कैसे पूरा sound हमारे ईयर्स में आता है, कहाँ कहाँ ट्रैवल करता है, फिर कहाँ जाता है, आइए हम देखते हैं। So this is a diagram of human ear. तो ऑफ कोर्स ये तो आपको पता है कि sound यहाँ से आता है। सपोज मैं, अ, जैसे कि अगर मैं किसी से बात करूंगी तो उनके कान तक sound जाएगा, क्यों? क्योंकि मेरे और उनके बीच में एयर है और एयर के थ्रू वो वाइब्रेशंस, वो sound पास ऑन हो रहा है। सो sound जैसे ही उनके कान तक पहुंचा तो एक, अ, सबसे पहले जो आपका, उम, ईयर है उसका स्ट्रक्चर कैसा होता है। देखिए ये एक फनल है, आई एम श्योर आपने देखा होगा। इस फनल को ऐसे हॉरिजॉन्टल कर लीजिए, क्या कान का शेप भी वैसा ही है? जी हाँ। तो ये जो फनल है, फनल शेप्ड ईयर है, ईयर का शेप फनल जैसा है। जैसे ही sound एंटर करेगी तो सबसे पहले कैनाल के थ्रू आएगी और इसको हम ईयर कैनाल बोलते हैं। एंड ऑफ कोर्स आपने कभी अपने कान में, अ, जब आप, अ, अपनी फिंगर से स्क्रैच करते हो तो वैक्स निकल के आती है। So that is deposited in the outer ear, ये वाले हिस्से में, ये अभी आउटर ईयर ही है, ये जो पार्ट है this is a part of outer ear. <clears throat> और डेफिनेटली ये जो अंदर वाला पार्ट है ये होगा आपका इनर ईयर।
और ये जो बीच वाला पार्ट है ये हो जाएगा आपका मिडिल ईयर। सो ये मिडिल ईयर वाला जो पार्ट है, ये पार्ट मिडिल ईयर, ये पार्ट इनर ईयर और ये आउटर ईयर। तो यहाँ पे ईयर कैनाल है जिसके थ्रू वॉइस ट्रैवल करेगी और फिर टकराएगी ईयर ड्रम से। अब एक ड्रम क्या होता है? ड्रम एक ऐसा कवरिंग होता है ड्रम के ऊपर जो कि वाइब्रेट करता है, यानी कि इलास्टिक कवरिंग होता है। जब हम उसे टैप करते हैं तो वो कवरिंग मूव करती है। तो ये जो ईयर ड्रम है ना, जैसे ही साउंड इस पे आती है तो ये एक मेम्ब्रेन की तरह है और जैसे ही साउंड इस पे आके टकराती है ये वाइब्रेट करने लग जाता है। क्या करता है ईयर ड्रम? ईयर ड्रम वाइब्रेट करता है क्योंकि वो भी एक मेम्ब्रेन की तरह है। तो आइए अब हम ये पूरा प्रोसेस रिवाइज कर लेते हैं। हमारा ईयर का जो शेप है वो फनल की तरह है और जैसे ही साउंड ईयर कैनाल के थ्रू ईयर ड्रम पे पहुंचती है तो जो कि एक थिन मेम्ब्रेन है वो क्या करती है, वो वाइब्रेट करती है। तो ईयर ड्रम वाइब्रेट करता है। अब क्या होगा, ये वाइब्रेशंस कहाँ जाएगी ईयर ड्रम से? ये वाइब्रेशंस जाएंगी इनर पार्ट ऑफ ईयर में। तो इनर पार्ट ऑफ ईयर में जैसे ही ये वाइब्रेशंस जाएंगी वहाँ पे कुछ नर्व्स होती हैं जो इस वाइब्रेशन को ब्रेन के ब्रेन तक पहुँचती हैं, पहुँचाती हैं और ब्रेन फिर इंटरप्रेट करता है इन वाइब्रेशंस को और उसे समझ में आ जाता है कि उसने क्या सुना। So these vibrations from the eardrum pass on to the inner, inner ear and from there they pass on to the brain. So the signal then goes to the brain from the inner ear. तो आई होप आपको समझ में आ गया कि ईयर के तीन पार्ट्स होते हैं, आउटर ईयर, मिडिल ईयर और इनर ईयर। इसके बारे में और डिटेल में आप क्लास टेंथ में पढ़ेंगे। So how do we hear? We hear through our ears and it is because in our ears there is an ear drum which is a thin membrane जो कि वाइब्रेट करती है जब साउंड उस तक पहुंचता है। जैसे कि अगर मैं आपसे बोलूँ एक रबर, जैसे कि आपने कोई पाइप लिया और उसकी एक साइड को आपने एक रबर को स्ट्रेच करके कवर कर दिया और अब आप अगर वहाँ पर कोई आ, मतलब अगर आप वहाँ पर फूंक मारेंगे तो क्या होगा, वो रबर की जो कवरिंग है वो ऐसे ऐसे करके वाइब्रेट करने लगेगी। सिमिलरली हमारा ईयर ड्रम होता है, जब उसमें साउंड पहुंचता है तो वो क्या करता है, वाइब्रेट करता है और फिर ये वाइब्रेशंस इनर ईयर और ब्रेन को पास ऑन होते हैं और ब्रेन इंटरप्रेट कर लेता है उस मैसेज को। So next we'll study about the properties of sound. तो सबसे पहला है एम्पलीट्यूड, फिर है टाइम पीरियड और फ्रीक्वेंसी। सो जैसे कि आप देख सकते हैं साउंड ट्रैवल करता है, मैं आ, मेरा मेरी आवाज़ आप तक पहुंच रही है क्योंकि साउंड प्रोपोगेट कर पा रहा है through the medium known as ear, known as air. So now ये क्या है, ये आपको दिख रही है वेव्स। तो मैं आपसे ये कहना चाहती हूँ कि व्हेन आई एम स्पीकिंग तो मैं भी ये वेव्स जो हैं मेरे बोलने से जो है ये वाइब्रेशंस जो हैं ये वेव्स के फॉर्म में ट्रैवल कर रही हैं आप तक। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये sound waves हैं। कौन सी वेव्स हैं? sound waves. तो sound कैसे ट्रैवल करता है? In the form of sound waves. तो ये हमने एक वेव बनाई हुई है और ये जो डिस्टेंस होता है एक वेव का, ये उसका एम्पलीट्यूड कहलाता है। और पूरी एक वेव की अगर मैं बात करूं, ये जो मेरी एक यहाँ से स्टार्ट हो रही है वेव, ये यहाँ से यहाँ आई और यहाँ से यहाँ आई, तो ये पूरा जो डिस्टेंस है पॉइंट नंबर वन से लेकर पॉइंट नंबर पॉइंट नंबर टू तक, ये जो पूरा डिस्टेंस है, ये पूरी एक वेव खत्म हुई। तो ये जो पूरा डिस्टेंस है इसी को हम क्या बोलते हैं? एक वेव की लेंथ यानी वेव लेंथ। तो बेसिकली हम वेवलेंथ को डिफाइन कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं ये जो टॉप मोस्ट दो पॉइंट्स हैं इनके बीच का डिस्टेंस। तो ये जो टॉप मोस्ट दो पॉइंट्स हैं इनके जो बीच का डिस्टेंस है वो क्या होता है? वेवलेंथ। तो वेवलेंथ जो है वो डिस्टेंस है, तो उसको हम कैसे मेजर करेंगे? मीटर्स में। और अगर हम बात करें ये क्या है? एम्पलीट्यूड, ये ये वाला डिस्टेंस है। जैसे कि एम्पलीट्यूड है, वेवलेंथ है, वैसे ही फ्रीक्वेंसी भी एक जो है sound की एक प्रॉपर्टी है। So what is frequency? Frequency क्या होती है? जैसे कि अगर मैं बोलूं मूवी जाने की मेरी फ्रीक्वेंसी है फोर टाइम्स अ मंथ, यानी कि मैं चार बार एक महीने में मूवी जाती हूँ, तो मेरी फ्रीक्वेंसी हो गई four times in one month. Similarly frequency of an oscillation, क्योंकि हमें पता है कि ऑसिलेशन की फ्रीक्वेंसी क्या होगी? Number of oscillations in one second. तो पर सेकेंड जितने ऑसिलेशंस प्रोड्यूस हुए वो उसकी क्या होती है? फ्रीक्वेंसी। तो फ्रीक्वेंसी के लिए अगर हम बात करें, मैंने तो एक मंथ की बात करी, बट जनरली हम वन सेकेंड की बात करते हैं। कितने ऑसिलेशंस हुए एक सेकेंड में वो क्या हो जाएगी? फ्रीक्वेंसी। और हम क्लास सेवेंथ में भी पढ़ चुके हैं कि फ्रीक्वेंसी की यूनिट्स होती है हर्ट्ज, जिसका सिंबल होता है एच जेड। तो I hope amplitude, wavelength, frequency, ये सारे टर्म्स आपको समझ में आ गए। और हम पढ़ चुके हैं टाइम पीरियड के बारे में, that frequency is one upon time period. तो हम ये चीज़ भी पढ़ चुके हैं कि फ्रीक्वेंसी और टाइम पीरियड का रिलेशनशिप क्या है। तो आई होप ये कुछ प्रॉपर्टीज ऑफ sound आपको समझ में आ गई हो। हमारी नेक्स्ट वीडियो में हम नॉइज पोल्यूशन के बारे में पढ़ेंगे। Till then thank you. Hello everyone, welcome to Magnet Brains. आज हम पढ़ेंगे अबाउट sound.
तो sound के बारे में हम पढ़ चुके हैं, उसकी प्रॉपर्टीज़ के बारे में पढ़ चुके हैं, हमारी, हम ह्यूमन बीइंग sound कैसे प्रोड्यूस करते हैं ये भी हम पढ़ चुके हैं through our voice box larynx which contains vocal cords. और हम ये भी पढ़ चुके हैं कि हम sound को सुनते कैसे हैं, थ्रू द ईयर्स, जो, अ, कि जो है जिसमें ईयर ड्रम होता है जो कि वाइब्रेट करता है because of the, uh, incoming sound और सिग्नल सेंड करता है ब्रेन को। तो आज की हमारी इस Video में हम पढ़ेंगे sound की कुछ प्रॉपर्टीज़ के बारे में, जै-, जिसे कि हम कहते हैं लाउडनेस एंड पिच। तो आप लोगों ने सुना होगा डेफिनेटली ये वर्ड पिच के बारे में, लाउडनेस के बारे में। जैसे कि मेरी, अ, पिच हाई होगी तो इसका क्या मतलब है, लाउडनेस हाई होगी तो इसका क्या मतलब है। तो आज हम इस Video में इन दोनों के बीच में डिफरेंस देखते हैं सबसे पहले। सो, सो, अ, सबसे पहले हमें, अ, पढ़ना है अबाउट, अ, लाउडनेस। तो, अ, हमने यहाँ पर एक सेटअप, अ, लगा कर रखा है। एक ग्लास टम्बलर या स्टील का ग्लास भी आप ले सकते हैं। अ, तो स्टील का ग्लास जब आप ले रहे हैं और एक ये मेटल रॉड आपको दिख, अ, मेटल बॉल आपको दिख रही है, इस मेटल बॉल के थ्रू इसको एक, अ, अपन ने धागे से या किसी से अटैच किया और इसको इस, अ, ग्लास को ऐसे करके मारा, धीरे से मारा, धीरे से मारेंगे तो धीरे से आवाज़ आएगी, और फिर ज़ोर से मारा एकदम फास्ट तो ज़ोर से आवाज़ आएगी। यही होती है लाउडनेस। पहले लाउडनेस कम थी जब धीरे से मारा, बाद में लाउडनेस ज़्यादा है जब ज़ोर से मारा। तो लाउडनेस एम्पलीट्यूड ऑफ वेव से डिसाइड होती है। जो sound वेव है उसका एम्पलीट्यूड जितना ज़्यादा होगा लाउडनेस उतनी ही ज़्यादा होगी, और जितना कम एम्पलीट्यूड होगा लाउडनेस उतनी ही कम होगी। सो आई होप आपको लाउडनेस का मतलब समझ में आ गया हो। तो हमें सिम-, सिंपली ये पढ़ना है इस Video में कि loudness is related to amplitude of sound wave and pitch is related to frequency of sound wave. तो आई होप आपको ये समझ में आ गया है कि लाउडनेस का क्या मतलब है। धीरे से मारा धीरे से आवाज आई, तेजी से मारा एम्पलीट्यूड बढ़ गया sound वेव का, तेजी से आवाज आई। अब हम बात करते हैं पिच की। तो पिच फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करती है। तो एम्पलीट्यूड ऑफ वाइब्रेशन लार्ज होगा तो लाउड sound प्रोड्यूस होगी, हम पढ़ चुके हैं, और फ्रीक्वेंसी ऑफ वाइब्रेशन ज्यादा होगी तो पिच ज्यादा होगी। तो फ्रीक्वेंसी जो है वो पिच को डिटरमिन करती है। जैसे कि अगर मैं आपसे बात करूं एक बर्ड की आवाज और एक शेर के दहाड़ने की आवाज, दोनों में आपको फर्क समझ में आता है। तो वो जो बर्ड की आवाज है ना, उसको हम कहते हैं कि उसकी पिच हाई है और वो श्रिल आवाज आती है हमें। बट अगर मैं शेर के गुर्राने की आवाज को सुनूं तो वो लो पिच की sound है। तो इसकी हम बात करें अगर, अ, फिजिक्स के टर्म्स में तो लो पिच का मतलब लो फ्रीक्वेंसी और हाई पिच का मतलब हाई फ्रीक्वेंसी हुआ।
यानी कि और, और हम पढ़ चुके हैं फ्रीक्वेंसी क्या होता है, number of waves in one second, number of oscillations in one second. तो जब नंबर ऑफ ऑसिलेशंस एक सेकेंड में बहुत ज़्यादा होंगे तो हाई पिच साउंड प्रोड्यूस होगी, और नंबर ऑफ ऑसिलेशंस बहुत ही कम होंगे एक सेकेंड में तो वो लो पिच साउंड होगी, जैसे कि लायन की होती है। तो आई होप ये आपको क्लियर हो गया लाउडनेस और पिच पे डिफरेंस और कौन किस, अ, प्रॉपर्टी ऑफ sound वेव पे डिपेंड करता है। So, uh, next, uh, let's study about the audible and inaudible sounds. तो कभी-कभी आपने ये देखा है, uh, कि जब छोटे बच्चे होते हैं, uh, न्यू बॉर्न बेबीज, वो रात में उठ के एकदम से रोने लग जाते हैं। तो उसका एक रीज़न ये होता है कि उन्हें कुछ ऐसी आवाज़ें सुनाई देती हैं जो हमें अडल्ट्स को सुनाई नहीं देती। तो क्या आप जानते हैं ऐसा क्यों होता है? ऐसी कौन सी साउंड्स है जो उन्हें सुनाई देती है और हमें नहीं सुनाई देती? ऐसी कुछ साउंड्स होती हैं जो उन्हें सुनाई देती है और हमें नहीं सुनाई देती, और वो साउंड्स हमें इसलिए नहीं सुनाई देती क्योंकि हमारी कान की रेंज के बाहर होती है वो साउंड्स। तो हमारे ईयर्स की लिसनिंग की एक रेंज है और वो रेंज जो है वो रेंज है फ्रॉम 20 टू 20,000 हर्ट्ज। तो जो रेंज 20 टू 20,000 हर्ट्ज के बीच का साउंड आएगा वही मैं सुन पाऊंगी। जो 20 हर्ट्ज से लोअर हर्ट्ज का साउंड होगा या जो 20 हर्ट्ज से ज़्यादा का साउंड होगा जिसकी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है वो मैं नहीं सुन पाऊंगी। बट कभी-कभी बेबीज सुन पाते हैं 20 हर्ट्ज से भी कम की आवाज़, इसीलिए वो डर जाते हैं एंड रोने लगते हैं। सो ह्यूमन ईयर के लिए रेंज क्या हो गई है? 20 टू 20,000 हर्ट्ज। तो वो साउंड्स जो हमारे लिए ऑडिबल हैं, जिन्हें हम सुन सकते हैं, वो इसी रेंज के बीच में लाई करनी चाहिए। इससे बाहर जो रेंज है वो हमारे लिए इनऑडिबल हो जाएगी, हम उसे नहीं सुन पाएंगे except for the newborn babies. तो अब हम नेक्स्ट बात करते हैं नॉइज पोल्यूशन की। तो अनवांटेड जो भी, अ, साउंड्स होती है वो नॉइज होती है, जैसे कि एक्सेस, अ, हॉर्न्स बजना गाड़ियों का, या बहुत ही ज़्यादा लाउड स्पीकर पे म्यूज़िक बजना, ये सारी चीज़ें जो हैं, ये सब नॉइजेज जो हैं, क्या ये रिक्वायर्ड है? अभी मैं आपसे बात कर रही हूँ, आपको पढ़ा रही हूँ, ये रिक्वायर्ड है, ये वांटेड नॉइज है। बट अगर बाहर से कोई ज़ोर से हॉर्न बजाने की आवाज़ आने लगे तो वो अनवांटेड नॉइज है, और अनवांटेड नॉइज को ही हम क्या बोलते हैं, अनवांटेड साउंड को ही हम क्या बोलते हैं, नॉइज। तो unwanted sound is known as noise and it is unpleasant to hear. जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं अपने कान बंद कर रही है क्योंकि इसको बहुत ज़्यादा शोर सुनाई दे रहा है ऑटोमोबाइल्स का, प्लेन्स का। So I hope this is clear. अब अगर मैं आपसे पूछूं कि म्यूजिकल साउंड क्या आपके लिए नॉइज है? नहीं, आपको गाना अगर पसंद है, आपके लिए वो म्यूजिकल साउंड है, आपको पसंद है, तो that is not noise for you. So musical sound is pleasing to hear, but unpleasant sounds are known as noise.
नेक्स्ट, नॉइज पोल्यूशन। तो यही जो ये एक्सेस ऑफ साउंड्स, जो अनवांटेड साउंड्स हैं जिसको हम नॉइज़ कहते हैं, अगर उसका बहुत ज़्यादा एक्सटेंट uh, बढ़ जाए तो इसी को क्या कहते हैं? नॉइज़ पोल्यूशन। नॉइज़ पोल्यूशन से होगा क्या? एंग्जाइटी, स्ट्रेस। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं दैट ये पिक्चर आपको दिखा रही है stress. So hypertension, anxiety, lack of sleep. अब सपोज आप आ, सो रहे हो और आपकी कॉलोनी में कोई जोर से लाउड स्पीकर पे गाने बजा रहा है रात के एक बजे, क्या होगा? You will face lack of sleep. So ये लैक ऑफ स्लीप जो है this is due to noise, unwanted noise. जैसे कि अगर मैं बोलूँ पटाखे फूट रहे हैं कहीं दिवाली के टाइम पे रात में देर रात तक, लाउड स्पीकर पे म्यूजिक बज रहा है मैरिजेस में देर रात तक, so all this is very unwanted. और ये सब जो है, ये सारे जो साउंड्स हैं जो है ये अनवांटेड है और यही नॉइज़ पोल्यूशन कॉज करते हैं। और नॉइज़ पोल्यूशन के क्या रिजल्ट्स होते हैं? Lack of sleep, hypertension, and अगर बहुत ज़्यादा हाई sound आपके ईयर में कंटिन्यूसली जाता रहे काफ़ी लंबे समय तक, तो वो परमानेंट या टेम्प्ररी आपको डेफनेस कॉज कर सकता है, आप हमेशा के लिए बहरे भी हो सकते हैं। So it is very necessary to protect yourself from noise pollution. So I hope this is clear to you. Measures to limit noise pollution. तो अब नॉइज पोल्यूशन को कैसे रोका जाए? भाई ऑफ कोर्स गवर्नमेंट ने रूल्स uh, निकाले हैं कि लाउड स्पीकर जो है ग्यारह बजे के बाद नहीं बजना चाहिए, मैरिजेस में भी, पार्टीज़ में भी सब चीज़ें वाइंड अप हो जानी चाहिए। Again excessive use of horns जो है उसको हमें भी मिनिमाइज़ करना चाहिए और ऐसे रूल्स भी होने चाहिए जो उसे मिनिमाइज़ कर सके। तो this is how you can control और लिमिट नॉइज पोल्यूशन। जैसे कि अगर हम बात करें आपकी गाड़ी में से कुछ बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा आवाज़ आ रही है तो आपने कुछ साइलेंसिंग डिवाइस लगा दिया जिससे कि कम आवाज़ हो रही है या आवाज़ एकदम लिमिट हो गई है। So these are the factors जो आपको हेल्प करेंगे to limit noise pollution. So noisy operations should be carried away from residential area, यानी कि जो मशीन्स हैं, अगर बहुत ज़्यादा मशीन्स की वजह से नॉइज़ आ रहा है तो वो उस उन इंडस्ट्रीज़ और उन फैक्ट्रीज़ को आप कहाँ लगाएं, वो फैक्ट्रीज़ वहाँ सिचुएटेड होनी चाहिए जहाँ उधर उनकी आवाज़ से कोई अफेक्ट ना हो, यानी रेसिडेंशियल एरिया से एकदम ही दूर होनी चाहिए। और हम क्या कर सकते हैं, ट्रीज़ प्लांट कर सकते हैं। ट्रीज़ जो है sound को अब्जॉर्ब कर लेते हैं, तो इसी इसीलिए हमें प्लांटिंग ऑफ ट्रीज यानी एफॉरेस्टेशन बढ़ाना चाहिए। अगेन कुछ बिल्डिंग्स में आपने देखा होगा कर्टन्स लगे रहते हैं, तो वो कर्टन्स जो है वो भी क्या करते हैं, दे ऑल्सो अब्जॉर्ब sound, तो वो अनवांटेड नॉइज को अब्जॉर्ब कर लेते हैं और अंदर नहीं आने देते। So these are some measures which you can follow to control noise pollution. So I hope ये चैप्टर sound आपको एकदम क्लियरली समझ में आ गया है, और अगर नहीं आया तो प्लीज़ Go to our official website magnetbrains.com और वहाँ पे ये सारी वीडियोस इस चैप्टर की आप देख सकते हैं, क्योंकि नेक्स्ट Video में हम इस चैप्टर के फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे जिसमें आपको ज़रूर पार्टिसिपेट करना है। So till then thank you. Hello everyone, welcome to Magnet Brains. आज हम पढ़ेंगे अबाउट sound. इस चैप्टर के NCERT के सारे क्वेश्चंस को हम डिस्कस करेंगे जो कि इम्पोर्टेंट है आपके एग्जाम्स के लिए। सो, ये चैप्टर हम पूरा पढ़ चुके हैं एंड I am sure आपको समझ में आ गया होगा, और अगर नहीं आया है तो प्लीज़ हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर इसे ज़रूर विजिट करें, वीडियोस देखें एंड वहाँ पे आप नोट्स भी डाउनलोड कर सकते हैं क्लास फोर्थ टू ट्वेल्थ के सभी सब्जेक्ट्स के। So let's begin. Choose the correct answer. Sound can travel through, तो हमने पढ़ा था sound जो है एक मेटल या वुडन बॉक्स के थ्रू भी ट्रैवल कर सकती है, वाटर के थ्रू भी कर सकती है और एयर के थ्रू तो अभी भी कर रही है जब मैं आपसे बात कर रही हूँ। So the answer would be solid, liquid and gases, all three. Voice of which of these is likely to have minimum frequency? तो अगर मैं बात करूँ फ्रीक्वेंसी, जिसकी भी पिच लो होगी उसकी ही फ्रीक्वेंसी भी लो होगी। तो अगर मैं बात करूँ पिच इन सब में से किसकी लो है, तो as compare to a baby girl, a baby boy and a woman, एक मैन की आवाज़ जो है वो आ, क्या होती है, लो पिच होती है, इसीलिए उसी की फ्रीक्वेंसी क्या होगी, मिनिमम, क्योंकि हमें पता है frequency is directly proportional to pitch. तो हमें पता है सबसे लो पिच मैन की आवाज़ की होती है, इसीलिए सबसे लो फ्रीक्वेंसी भी उन्हीं की होगी, that is why minimum frequency. So I hope ये क्लियर है। Next, state which of the following is true or false. Sound can not travel in vacuum. तो हमें पता है sound को एक मीडियम चाहिए होता है टू प्रोपोगेट, तो वो वैक्यूम में तो नहीं ट्रैवल कर सकता। So this is true. The number of oscillations per second of a vibrating object is called as its time period. तो वो टाइम पीरियड नहीं, फ्रीक्वेंसी कहलाता है। That is why this is false and frequency is one upon time period. If the amplitude of a vibration is large, sound will is feeble. No, जितना ज़्यादा आपका एम्पलीट्यूड होगा उतनी ही लाउड होगी sound. हमने पढ़ा था loudness is directly proportional to amplitude. For human ears the audible range is 20 to 20,000 hertz. क्या ये सही है? हाँ, हम पढ़ चुके हैं कि इतने ही रेंज में हमें सुनाई देता है। The lower the frequency of vibration, the higher is the pitch. No, अभी अभी हमने पढ़ा फ्रीक्वेंसी और पिच जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, इसीलिए ये स्टेटमेंट फॉल्स हो गया।
Unwanted और unpleasant sound is termed as noise and not music. तो ये स्टेटमेंट फॉल्स हो गया। Noise pollution may cause partial hearing impairment. जी हाँ, बिल्कुल सही। नॉइज पोल्यूशन जो है हमें बहरा बना सकता है, या फिर परमानेंटली या फिर temporarily. So it can cause partial hearing impairment, यानी कि अगर कोई सामने वाला हमें बोल रहा है तो हमें एकदम क्लियरली नहीं सुनाई आएगा कि वो क्या बोल रहा है, हमें कुछ कुछ थोड़ा बहुत ही सुनाई आएगा। That is known as partial hearing impairment impairment. So I hope this is clear. Next, fill in the blanks with suitable words. Time taken by an object to complete one complete oscillation. कितना टाइम लिया जाता है? That is known as time period. Next, loudness is determined by, हमने पढ़ा था जितनी ज़्यादा एम्पलीट्यूड होगी sound वेव uh, की उतना ही ज़्यादा लाउडनेस होगा। The unit of frequency is hertz, we have studied. Unwanted sound is called noise, we have studied. Shrillness of a sound is determined by the frequency of vibration. तो हमें पता है कि पिच और पिच से ही श्रिलनेस डिटरमिन होती है और वो फ्रीक्वेंसी से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। हमने पढ़ा है कि pitch is directly proportional to frequency of vibration. तो इसीलिए पिच जो कि श्रिलनेस होती है वो पिच ही तो होती है, श्रिल वॉइस है। जैसे कि अगर मैं बात करूँ किसी बर्ड की चर्पिंग भी श्रिल है, तो वो जो है वो फ्रीक्वेंसी से डिटर्मिन्ड होती है, जैसे कि हम पढ़ चुके हैं। Next, a pendulum oscillates 40 times in 4 seconds, यानी 40 times in 4 seconds, तो 40 बार 4 सेकेंड में, तो एक सेकेंड में कितना, वही उसकी क्या होगी फ्रीक्वेंसी, क्योंकि हमें पता है frequency is number of oscillations in 1 second. तो 40 बार अगर 4 सेकेंड में, तो एक सेकेंड में 10 बार, तो यानी कि फ्रीक्वेंसी क्या हो गई आपकी 10 हर्ट्ज, क्योंकि फ्रीक्वेंसी की यूनिट होती है हर्ट्ज। और टाइम पीरियड क्या होता है, 1 अपॉन फ्रीक्वेंसी, यानी 1 अपॉन 10, यानी 0.1 सेकेंड्स, क्योंकि हमें पता है टाइम पीरियड की यूनिट क्या होती है सेकेंड्स। तो आंसर आ गया सीधे सीधे 1 upon frequency 1 by ten, point one seconds. Next question, The sound from a mosquito is produced when it vibrates its wings 500 vibrations per second. यानी कि फ्रीक्वेंसी क्या हो गई स्ट्रेट अवे 500 हर्ट्ज, क्योंकि 1 सेकेंड का ही दिया है। What is the time period? Time period क्या होता है? 1 by frequency. 1 by 500 क्या होता है फ्रेंड्स? 0.002 सेकेंड्स, क्योंकि टाइम पीरियड का यूनिट होता है सेकेंड्स।
Identify the part which vibrates to produce sound. तो ढोलक का जो ऊपर का मेम्ब्रेन होता है वही वाइब्रेट करता है, सो स्ट्रेच्ड मेम्ब्रेन। सितार, हमें पता है सितार की अगर हम बात करें तो गिटार की तरह ही सितार में भी स्ट्रिंग्स होती है, तो स्ट्रिंग्स वाइब्रेट करती है। और नेक्स्ट इज फ्लूट। तो फ्लूट में मैं बात करूँ तो बीच में जो है बहुत सारे एयर गैप्स होते हैं जिनको कि हम एयर कॉलम्स बोलते हैं, उनके थ्रू वाइब्रेशंस ट्रैवल करती है तो म्यूजिकल साउंड प्रोड्यूस होता है। So that is why flute. आपने देखा होगा, मतलब फ्लूट इज अ बांसुरी। बांसुरी में एक गोल गोल जो होल्स होते हैं उसके थ्रू वाइब्रेशंस एयर में पास होती हैं और उसी को ही हम एयर कॉलम बोलते हैं जिसके के थ्रू म्यूजिकल साउंड प्रोड्यूस होता है जब ये वाइब्रेशंस एयर में जाती हैं। तो I hope this is clear. What is the difference between noise and music? Can music become noise sometimes? तो म्यूजिक, नॉइज और म्यूजिक में क्या डिफरेंस है? नॉइज तो हम पढ़ ही चुके हैं, अनप्लेजेंट साउंड होता है। म्यूजिक जो है वो प्लेजेंट साउंड होता है। अगर मैं आपसे बोलूँ म्यूजिक से क्या कोई पोल्यूशन होता है, क्या हमने म्यूजिक पोल्यूशन पढ़ा है? नहीं, हमने नॉइज पोल्यूशन पढ़ा है। तो noise causes pollution, music does not cause any pollution. And noise जो है वो हमारे लिए जो है अनवांटेड नॉइज़ जो है हमारी हेल्थ को इम्पैक्ट करती है, उसका नेगेटिव इम्पैक्ट होता है हमारी हेल्थ पे, like hypertension, lack of sleep. But music हमारे हेल्थ के लिए अच्छा होता है क्योंकि वो हमें मेंटली काम कर देता है। देन अगर मैं आपसे बात करूँ नॉइज़ प्रोड्यूस करने के लिए कुछ इंस्ट्रूमेंट चाहिए? नहीं, वो तो बाहर ऑटोमोबाइल्स भी प्रोड्यूस कर देते हैं। बट म्यूज़िक प्रोड्यूस करने के लिए हम बहुत सारे म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स पढ़ चुके हैं, जैसे कि sitar, tabla and guitar, violin etcetera. तो आई होप आपको ये डिफरेंस क्लियर हो गया है। List sources of noise pollution in your surroundings. तो लाउड स्पीकर्स जो होते हैं उनसे लाउड म्यूज़िक आता है, ऑटोमोबाइल्स के हॉर्न्स जो है उनका हॉन्किंग करना, यानी कि उनके अगर कोई ट्रैफिक जाम लग जाता है तो हम ये देखते हैं कि बार बार हॉर्न्स कंटिन्यूसली प्रेस हो रहे हैं, so that is known as honking of horns. जो गाड़ियाँ जो पास बाय करती हैं जनरली इंजन भी आवाज़ प्रोड्यूस करता है। अगेन अगर आसपास कोई मैरिज है या हम दिवाली का टाइम कंसिडर कर ले तो कंटिन्यूअस आवाज़ आती रहती है क्योंकि पटाखे फूटते रहते हैं, they are known as explosions. तो ये सारी ही चीज़ें सोर्सेज ऑफ साउंड है in our surroundings. Explain in what way noise pollution is harmful to human beings. तो हमने पढ़ा है कि noise pollution, lack of sleep, hypertension, temporary और may be permanent hearing disability, ये सब कॉज करता है हमें। तो these are the ways in which it is harmful.
Your parents are going to buy a house. They have been offered one on the roadside and one which is 3 lanes away from the roadside. तो आप कौन सा प्रेफर करेंगे, 3 लेन्स दूर वाला या रोड साइड वाला? रोड साइड वाला कैसे प्रेफर करेंगे? रोड साइड के अगर आपने पास में घर ले लिया तो क्या होगा, हमेशा आने जाने वाली गाड़ियों की आवाज़ आएगी और आपकी लैक ऑफ स्लीप, हाइपरटेंशन, ये सारी चीज़ें शुरू हो जाएंगी। तो that is why what do we do, हम ये प्रेफर करेंगे कि हम 3 लेन्स मेन रोड से 3 लेन्स छोड़ के पीछे वाली लेन में घर लें, ताकि हम नॉइस पोल्यूशन के इम्पैक्ट से, हार्मफुल इम्पैक्ट से बच सकें। Sketch larynx and explain its function. So larynx क्या होता है? वॉइस बॉक्स, उसमें वोकल कॉर्ड्स होते हैं दो, जिनके बीच में एक स्लिट होता है। जब लंग्स से एयर पास करती है उस, अ, उस स्लिट से, तो वो वोकल कॉर्ड्स वाइब्रेट करते हैं और sound प्रोड्यूस करते हैं। तो I hope this is clear to you. हमें अगर, अ, लैरिंग्स का स्ट्रक्चर के बारे में बताना तो हमें पता है इट्स प्रेजेंट, अ, विंड पाइप का जो अपर एंड है वहां पर वो प्रेजेंट रहता है। और लैरिंग्स में क्या होते हैं, दो वोकल कॉर्ड्स होते हैं, उन्हीं के वाइब्रेशन से क्या प्रोड्यूस होती है, sound प्रोड्यूस होती है। अब वोकल कॉर्ड से दो मसल्स भी अटैच्ड है, अगर वो मसल्स एकदम टाइट हों तो जो sound प्रोड्यूस होगा वो डिफरेंट होगा, और अगर वो मसल्स लूज हों तो जो sound प्रोड्यूस होगा वो डिफरेंट क्वालिटी का होगा। इसीलिए सब लोगों की जो आवाज़ होती है उसमें थोड़ा थोड़ा डिफरेंस हम, हमें समझ में आ जाता है। अगर मैं आपसे बोलूँ कि अगर मैं आपको एक ऑडियो क्लिप दूँ और बोलूँ ये कौन से एक्टर की आवाज़ है, तो आप पहचान पाते हैं, क्योंकि हर एक की एक कैरेक्टरिस्टिक क्वालिटी होती है। सो, अ, उस क्वालिटी के बेसिस पे आप डिसाइड कर पाते हैं। तो आई होप, अ, आपको ये क्वेश्चंस एकदम क्लियर हो गए हैं। So, uh, these are the solutions of class, uh, s-, uh, 8th science chapter sound. Now the most important question is coming. आपने ये ज़रूर ऑब्जर्व किया होगा कि लाइटनिंग पहले दिखती है और थंडर की आवाज़ बाद में सुनाई देती है। ऐसा क्यों? भाई ऑफ कोर्स लाइटनिंग के साथ ही थंडर की आवाज़ सुनाई देनी चाहिए थी। ऐसा क्यों हुआ कि लाइटनिंग पहले दिखती है और थंडर बाद में? तो उसके लिए मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि लाइट की जो स्पीड होती है वो होती है three into ten raise to the power eight metre per second. ये है स्पीड ऑफ लाइट जिसे हम सी से डिनोट करते हैं। और ये जो स्पीड ऑफ लाइट है ये ten raise to the power eight यानी कि क्या हो गया, मिलियंस बिलियंस ऑफ टाइम्स होती है।
तो इतनी हाई स्पीड से पहले हमें लाइट दिख जाती है, sound को आने में, sound को एयर के थ्रू ट्रैवल करने में टाइम लगता है क्योंकि sound की स्पीड कम होती है लाइट से। तो इसीलिए पहले लाइट दिखती है, पहले हमें लाइटनिंग दिखती है और थंडर की आवाज़ हमें बाद में आती है। So what is the reason? The reason is that light travels faster than sound. तो आई होप ये सारे NCERT के क्वेश्चंस आपको समझ में आ गए हैं और आप, अ, के लिए ये मददगार रहेंगे। अ, सो हमारे नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे class 8 science का। टिल देन थैंक यू.